नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Motoroids में। मेरा नाम है Amit और यह है होंडा की H'ness। और यहाँ पर जो होंडा का Bluetooth connectivity सिस्टम है, जिसके द्वारा आप वॉइस द्वारा, साउंड द्वारा Navigation और कॉल और म्यूज़िक को कंट्रोल कर सकते हैं। ये काम कैसे करता है ये मैं आपको बताता हूँ। तो फ़िलहाल मैंने देखिए यहाँ पर एक Bluetooth सिस्टम कनेक्ट करके रखा हुआ है और इसे कनेक्ट करने के लिए ये दोनों बटन्स आपको साथ में दबाने होते हैं और उसके बाद आप चीज़ें जो है उसमें टॉगल कर सकते हैं और उन्हें सेट भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप नीचे वाला जब बटन दबाएंगे तो आप अलग-अलग मेन्यूज़ में जाएंगे। यहाँ पर देखिए टाइम में मैं जा रहा हूँ, उसके बाद ये ब्राइटनेस आ जाएगी। अगर देखिए ब्राइटनेस के लिए आप ये ऊपर वाला बटन दबाएंगे तो ब्राइटनेस कम हो जाएगी और फिर बाद में बढ़ भी जाएगी, लेकिन मुझे ये नहीं करना है। मैं वापस नीचे वाला बटन दबाता हूँ और अभी यहाँ पर नो दिखा रहा है, यानी कि Bluetooth जो है वो ऑन नहीं है। अभी ऊपर वाला जब आप प्रेस करेंगे यहाँ पर तो ये यस हो जाएगा और इसे आपको यस करके नीचे वाला बटन वापस दबाना है तो ये फिर ऑन हो जाएगा। ये जब आप एक बार ऑन कर देंगे उसके बाद आपको होंडा रोड सिंक नाम की ऐप डाउनलोड करनी है। उसे अब आप लॉन्च करेंगे तो वो आपको इस Bluetooth को पेयर करने के लिए बोलेगा। आप पेयर कर लीजिए और उसके बाद आपको ये जो स्क्रीन है ये नज़र आ जाएगी। यहाँ पर आपको इस सिस्टम को यूज़ कैसे करना है, ये बटन्स कैसे यूज़ करने हैं, इसके लिए ट्यूटोरियल अंदर मिलेगा जिसे आप इस तरह से एक्सेस कर सकते हैं। एक बार आपने अपनी ऐप को इसके साथ कनेक्ट कर दिया तो उसके बाद आपको आपका जो हेलमेट जो है, जहाँ पर आपका Bluetooth सिस्टम है, उसे भी अपने फ़ोन के साथ में सिंक करना है। और हम यहाँ पर ये एक हेडफोन जो है इसे सिमुलेशन के लिए यूज़ कर रहे हैं। आपको यहाँ पर एक ऐसा सिस्टम रखना होगा जो कि आपके हेलमेट के अंदर हेडफोन के द्वारा कनेक्टेड हो और आपको अपने फ़ोन को उस Bluetooth के साथ भी कनेक्ट करना होगा। तो दोस्तों, इस सिस्टम को समझने के लिए आपको अगर ये जानना है कि कौन से बटन्स आपको यहाँ पर यूज़ करने हैं तो यहाँ पर आपके पास एक ट्यूटोरियल भी है और यहाँ पर आपको सब कुछ देखने के लिए मिलेगा कि कौन से बटन यूज़ करने के बाद आप किस तरह से इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। अब होंडा रोड सिंक मोड में अप और डाउन जाने के लिए आप अप और डाउन वाले बटन शॉर्ट प्रेस कर सकते हैं। सिलेक्शन करने के लिए आप ये एंटर वाला बटन प्रेस कर सकते हैं। बैक जाने के लिए ये शॉर्ट प्रेस करना पड़ेगा आपको बैक वाला बटन। मेन मेन्यू में रिटर्न करने के लिए आपको लॉन्ग प्रेस करना होगा ये लेफ्ट वाला बटन। म्यूट करने के लिए लॉन्ग प्रेस डाउन और फिर अनम्यूट करने के लिए long press down again. Display में डिफ़ॉल्ट फंक्शंस एक्सेस करने के लिए आपको राइट वाला जो बटन है लॉन्ग प्रेस करना पड़ेगा और वापस रोड सिंक में जाने के लिए लॉन्ग प्रेस लेफ्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ से आपको ये ट्यूटोरियल में सारी चीज़ें मिल जाएंगी। यहाँ पर आपको सेटिंग्स में और भी बहुत सारी ऑप्शंस मिलती हैं और यहाँ से आप वॉइस गाइडेंस को ऑन और ऑफ़ कर सकते हैं, मेन्यू टाइम आउट को ऑन और ऑफ़ कर सकते हैं पंद्रह सेकंड के लिए। यहाँ से आप ये सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको इनकमिंग कॉल्स में नोटिफिकेशन चाहिए कि नहीं, इनकमिंग मैसेजेस की नोटिफिकेशन चाहिए कि नहीं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं यहाँ पर आपको सेटिंग्स में मिल जाएंगी। यहाँ पर आपको Navigation, कॉल, मैसेज, म्यूज़िक और वॉल्यूम के लिए बड़े बटन्स मिलेंगे।
Navigation में अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर आप नियर बाय प्लेसेस के ऑप्शंस देख सकते हैं और यहाँ से आप एक फेवरेट प्लेस सेटिंग्स में डाल सकते हैं। इस तरह से आप एक प्लेस सेटिंग्स में अपनी जो आपको यहाँ पर डालनी है वो डाल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आप Navigation में कोई जगह अपने हिसाब से नहीं डाल सकते जब तक आपने उसे अपनी फेवरेट प्लेस में डाल के ना रखा हो। यहाँ से आप कॉन्टैक्ट्स ऐड कर सकते हैं, जो कि एक लंबा प्रोसेस है, मेरे ख्याल से ये ज़्यादा इजी होना चाहिए था। यहाँ से आप आपका फेवरेट म्यूज़िक प्लेयर सेटिंग्स में जाकर के चूज़ कर सकते हैं और कॉन्टैक्ट्स यहाँ से आप मैसेजेस के लिए भी चूज़ कर सकते हैं। अब मिसाल के तौर पे अगर मुझे कॉल आ रहा है तो मैंने यहाँ पर इस हेडफोन को ऑलरेडी पेयर कर दिया है, तो यहाँ से ये जो हेडसेट है ये एक हेलमेट माउंटेड गियर को सिमुलेट करेगा और जब मुझे कॉल आएगा तो मुझे यहाँ पर नोटिफिकेशन आएगा। चलिए देखते हैं क्या मुझे जब कॉल आता है तो यहाँ पर ये स्पीकर्स, ये देखिए इस तरह से आपको एक आवाज़ सुनाई देगी आपके फ़ोन में जो स्पीकर्स हैं उसके अंदर। अब यहाँ से आप कॉल को रिजेक्ट कर सकते हैं। ये देखिए कॉल रिजेक्ट हो गया अभी। इसी तरह से अगर मैं इस फ़ोन को एक्सेप्ट करना चाहता हूँ, ये देखिए, तो मैं इसे एक्सेप्ट कर सकता हूँ और अब मैं यहाँ पर जब बात करूँगा तो मेरी आवाज़ वहाँ तक पहुँच जाएगी। Hello Atharv,
Hello.
hi Atharv.
Hi.
तो इस तरह से आप कॉन्वर्सेशन कर सकते हैं। यहाँ पर ये मैंने
Returning to main menu.
एक हेलमेट माउंटेड ऑडियो सिस्टम को सिमुलेट करने के लिए स्पीकर यहाँ पर रखा है और मैं इसे
Call options. Press left to hang up call.
मैं
Press left to go back. Press right to hang up.
Hang up कर रहा हूँ।
Call.
इस तरह से ये हैंग अप हो गया है। इसके अलावा यहाँ पर अगर आपको कुछ मैसेजेस आ रहे हैं तो वो भी यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन आएगा। मेरे कलीग मुझे अभी एक मैसेज भेजेंगे और आप देखेंगे कि वो मैसेज का नोटिफिकेशन यहाँ पर आएगा। ये देखिए मुझे एक टेक्स्ट मैसेज आया है यहाँ पर और उसका नोटिफिकेशन यहाँ पर आ गया है। इसी तरह से व्हाट्सएप मैसेज भी अगर आएगा तो उसका भी नोटिफिकेशन मुझे यहाँ पर नज़र आएगा। ये देखिए, मैं यहाँ पर एक म्यूज़िक प्लेयर अगर ऐड करना चाहता हूँ तो सेटिंग्स में जाकर के मुझे अपना म्यूज़िक प्लेयर सेलेक्ट करना होगा। ये देखिए मैं यहाँ पर अमेज़ॉन म्यूज़िक सेलेक्ट कर सकता हूँ और वो मैंने अभी सेलेक्ट कर लिया है और अब यहाँ पर वो मुझे दिखाएगा।
ये देखिए, और मैं इसे अगर प्ले करता हूँ तो ये देखिए यहाँ पर अब ये इस ऐप में जो म्यूज़िक चल रहा है वो यहाँ पर आपको नज़र आएगा और ये आपको आपके हेलमेट माउंटेड सिस्टम में सुनाई भी देगा। देखिए यहाँ पर भी अब आपको म्यूज़िक का जो एक नोटिफिकेशन साइन है वो नज़र आ रहा होगा। तो जब आप म्यूज़िक प्ले कर रहे होते हैं तो यहाँ पर ये म्यूज़िक का साइन भी आ जाता है। अब देखिए यहाँ पर मैंने सेटिंग्स में जा कर के Navigation सेटिंग्स में एक फेवरेट प्लेस यहाँ पर सृष्टि कॉम्प्लेक्स नाम से डाल दी है। आप और भी कोई जगह आपको चाहिए, मिसाल के तौर पे अगर मुझे गेटवे ऑफ इंडिया जाना है तो वो यहाँ पर आप अपनी फेवरेट प्लेस के तौर पर डाल सकते हैं। और एक बार ये आप जब डाल देंगे तो आपको ये चीज़ ऐप में नज़र आएगी और आप फिर उस जगह पर नेविगेट कर सकते हैं। देखिए कैसे होता है। ये देखिए यहाँ से आप जब Navigation में जाते हैं तो यहाँ से एंड Navigation कर रहा हूँ मैं अभी, और उसके बाद Navigation में जब आप जाएंगे तो आपको आपकी जो फेवरेट प्लेसेस हैं वो आपको दिखाएगा और वहाँ से फिर आप नेविगेट कर सकते हैं और टर्न बाय टर्न Navigation आपको आपके हेडसेट में सुनाई देगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो के द्वारा आपको Honda H'ness का जो रोड सिंक सिस्टम है Bluetooth, वो कैसे काम करता है इस बारे में पूरी जानकारी मिली। फिर भी अगर आपके कोई सवाल है तो आप उसे कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए, मैं आपके सवालों के जवाब ज़रूर दूंगा। और अगली बार तक के लिए मैं आपका दोस्त Amit आपसे विदा लेता हूँ। तब तक के लिए rev hard, rev free and ride safe.